बॉलिवुड फिल्मों में जिस तरह किसी भी फिल्म में एक लीड आक्टर को सबसे ज्यादा इंपोर्टंस मिलती है उसी तरह टीवी इंडस्ट्री में भी हर शो के लीड हीरो हीरोईन को ज्यादा महत्व दिया जाता है रजीगी नागिन और शक्ती सीरियल में सबसे ज़ादा लीड रूल एक्ट्रसिस को ही तवजव दी गई है तो आज हम ऐसे में बात करेंगे टीवी की उन पांच खुबसूरत और बोल्ड एक्ट्रसिस की जो बॉलिवुड हिरोईनों को मात दे रही हैं तो आईए जानते हैं मॉनि रॉइ मॉनि रॉइ टीवी इंडस्ट्री की अब वो हिरोईन बन गई हैं जो बॉलिवुड में पैट्ट जमाने लगी हैं मॉलिंग हाल ही में अक्षे कुमार की साथ गोल्ड में नज़र आई थी जिसमें उनके काम की खूब तारिक हुई और अब वो रंडीड आलिया स्टार भ्रहमस्त्र में दिखेंगी बोलनेस में मॉनि किसी भी बॉलिवुड हिरोईन से कम नहीं शिल्पाशिंदे शिल्पाशिंदे को आप टीवी शो भावी जिधर पर है की वज़े से ज्यादा जानते हैं लेकिन शिल्पाश टीवी इंडस्ट्री में पिछले 18 साल से काम कर रही हैं मगर बहुत कम लोग ही जानते होंगे कि शिल्पाशिंदे ने टीवी शोस के अलावा दो तेलिगू फिल्में भी की हैं अदाखान नागिन शो की दूसरी नागिन शेशा यानि अदाखान टीवी इंडस्ट्री की सबसे खुबसुरत अक्ट्रोसे बानी चाती हैं अदा ने अपना टीवी डेब्यू सोनी चानल से किया था लेकिन साल 2010 में इस टाप्तस की शो बहने से अदाखान को असली पहचान मेरी आज नागिन शो में अपने विलन किर्दार के लिए वो काफी फेमस है रादिका मदान नाम से भले ही आप रादिका को शायद ना जानते हों लेकिन फोटो देखकर जरूर आपके मुझसे एक नाम ही निकला होगा वो है इशानी जी हाँ 22 साल की रादिका मदान ने टीवी पर सिर्फ एक ही शो किया है और इस एक ही शो से वो काफी फेमस हो गए साल 2015 में रादिका ने अपना टीवी डेब्यू कलर्स के शो मेरी आशिक की तुमसे ही सिखिया था जिसके लिए उन्हें कई एवोर्ट्स मिले और अब रादिका फिर्म पठाका से बॉलिवोड में बड़ा धमाका करने वाली है रुबीना दिलाइक रुबीना का नाम इशिया की टॉप टेंथ सबसे सुन्दर महिलाओं में आता है रुबीना ना सिर्फ टीवी की सबसे खुबसूरत बहूं में से एक हैं बलकि वो टीवी की दुनिया के बाहर अपनी बोलनेस के लिए भी जाने जाती हैं रुबीना जी टीवी के शोव चोटी बहू और चोटी बहू टू से फेमस हुई थी और अब कलर्स के शोव शक्ती के लिए वो जानी जा रही है